हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अलंकार टॉपिक को यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फ्रेंड्स, इससे हर साल आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में प्रश्न यहाँ से बनते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले चलिए आपको दिखाते हैं कि 2022 के पेपर में कौन सा अलंकार पूछा था। तो देखिए फ्रेंड्स, ये 2022 का हिंदी का पेपर है। इसमें आपको दिखाते हैं कि कौन सा अलंकार आपके पेपर में आया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका उपमा अलंकार अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार, इन दोनों अलंकार में से कोई एक अलंकार का परिभाषा लिखना रहता है और उदाहरण लिखना होता है। तो फ्रेंड्स, कक्षा दस के लिए आपको सिर्फ सिलेबस में तीन अलंकार है, इसी तीनों में से एक अलंकार, दो अलंकार देगा, उसमें से एक अलंकार को आपको लिखना होगा। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं और इस अलंकार को आपको सिंपल भाषा में समझाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका पहला उपमा अलंकार। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे समझ लीजिए उपमा का मतलब यहाँ पे अलंकार से होता है कि तुलना करना, ठीक है, तुलना करना होता है। अब देखिए, तुलना करने का मतलब ये होता है कि जैसे आपके पास दो पेन होगा तो कहेंगे कि ये एक पेन दूसरे पेन से क्या है, अच्छी है। तो देखिए, इसका मतलब होता है कि एक वस्तु या एक प्राणी का दूसरे वस्तु या दूसरे प्राणी से आप तुलना करेंगे तो वहाँ पे होता है आपका उपमा अलंकार। जैसे आप कह सकते हैं कि राधा मीना से अच्छी है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका उपमा अलंकार हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से आप उदाहरण समझ सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि जहाँ एक वस्तु या प्राणी की तुलना दूसरे प्रसिद्ध वस्तु या प्राणी से की जाती है, वहाँ पे उपमा अलंकार होता है। तो उपमा का मतलब क्या हुआ कि जहाँ एक वस्तु या प्राणी की तुलना किसी दूसरे वस्तु या प्राणी से की जाती है, वहाँ पे कौन सा अलंकार होता है, आपका उपमा अलंकार होता है। फ्रेंड्स, इसका देखिए आपको उदाहरण भी देखना है। यहाँ पे उदाहरण देख सकते हैं, मुख मयंक सम मंजू मनोहर, मुख मयंक सम मंजू मनोहर। यहाँ मुख उपमेय है और मयंक मतलब चंद्रमा होता है फ्रेंड्स, तो उपमान क्या हो जाएगा, चंद्रमा, यानी कि यहाँ पे मुख का चंद्रमा से तुलना किया गया है। तो आप सीधे उदाहरण लिखिएगा कि मुख मयंक सब मंजू मनोहर। देखिए यहाँ पे एक दो एग्जाम्पल और देख लेते हैं, जो एग्जाम्पल आपको सिंपल लगेगा फ्रेंड्स उसी को आप याद रखिएगा। ठीक है, पीपर पात सरिस मंडोला, ठीक है, एक ये एग्जाम्पल है आपके लिए उपमा में। हरिपद कोमल कमल से, ठीक है, यह हरिपद मतलब होता है भगवान और कमल, यानी कि भगवान के जो पैर है उस कोमल के से तुलना किया गया। ठीक है, तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, आप उपमा अलंकार को परिभाषा याद कीजिए और इसे याद रखिए। ठीक है, चलिए यहाँ रूपक अलंकार को देखते हैं। देखिए रूपक अलंकार क्या होता है कि जहाँ गुण की अत्यंत समानता के कारण उपमेय में ही उपमान का अभेद आरोप कर दिया जाए वहाँ रूपक अलंकार होता है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स इसमें क्या होता है कि उपमेय में ही उपमान का अभेद, मतलब उसमें क्या होता है कि उसमें समानता होता है, एकदम समान। देखिए यहाँ अत्यंत समानता को दिखाया जाता है तो वहाँ पे कौन सा अलंकार होता है, रूपक अलंकार होता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपके लिए दो उदाहरण लिए हैं। देखिए पहला क्या है, चरण कमल बंदो हरिराई, पहला एग्जाम्पल है। दूसरा मैया मैं तो चंद्र खिलौने लय हूँ। इन दोनों एग्जाम्पल में से जो आपको सिंपल लगे फ्रेंड्स उस एग्जाम्पल को आप याद रखिएगा। ठीक है, आपका अगला अलंकार है जो लास्ट अलंकार है उत्प्रेक्षा अलंकार। ठीक है, अब उत्प्रेक्षा में क्या क्या होता है, जहाँ उपमेय में उपमान की क्या होता है, संभावना व्यक्त की जाए, ठीक है, या कल्पना किया जाता है कि उपमेय में ही उपमान की क्या किया जाता है, संभावना व्यक्त किया जाता है, वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। देखिए यहाँ पे देखते हैं, जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना अथवा कल्पना कर ली गई हो वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। देखिए फ्रेंड्स किसी भी वाक्य को पढ़ के आप कैसे पहचान कर सकते हैं कि वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। फ्रेंड्स जब वाक्य दिया होता है तो उसमें मनो, मानो, मनु, मनहु, जनहु, जनु, जानु आदि इन कोई शब्दों में से एक शब्द उसमें एक या एक से अधिक शब्द भी आ सकते हैं उसमें। और यदि वाक्य में कहीं भी यह शब्द मिल जाता है तो उसे तुरंत आप जान लीजिए कौन सा अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार। तो इन शब्दों को आप देख के पहचान कर सकते हैं कि आपका कौन सा अलंकार है। फ्रेंड्स यहाँ पे इसके लिए एक उदाहरण है, इसको आप याद रखिएगा, इसलिए कि आपको बोर्ड के एग्जाम में परिभाषा के साथ साथ एक उदाहरण जरूर लिखना होता है। तो उदाहरण का है कि सोहत ओढ़े पीत पात श्याम सलोने गात, मनहु नीलमणि शैल पर आतपु पर्यो प्रभात। ठीक है, ये आपका एग्जाम्पल है उत्प्रेक्षा अलंकार का, इसे आप जरूर याद कर लीजिएगा, इसलिए कि आप किसी भी अलंकार का परिभाषा लिखेंगे तो उसका आपको उदाहरण लिखना जरूरी होता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यही आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए तीन अलंकार है, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा। इन तीनों में से आपको एक ही बोर्ड के एग्जाम में लिखना रहता है, परिभाषा और उदाहरण देना होता है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसे लगा आप कमेंट बॉक्स कर कमेंट में लिख कर बताएं, और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।